लेकिन अगर आपके नीचे प्राइवेट पार्ट में स्टिचेस आए हुए हैं तो फिर आप तीन से चार दिन, पाँच दिन बाद हल्की हल्की वॉकिंग कर सकते हैं।
हेलो फैमिली, नमस्कार। एक बार फिर से हाजिर हो गई हूँ आप सबके लिए एक हेल्पफुल वीडियो लेकर, एक मोस्ट रिक्वेस्टेड टॉपिक लेकर। आप सबके बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि मैम डिलीवरी के बाद वजन को कैसे कम किया जाए, कैसे जल्द से जल्द हम अपने पहले वाले शेप में आ सकते हैं, कैसे हम अपने पेट को अंदर कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें इस वीडियो में आज मैं आपको बताऊंगी। सिंपल ईजी तरीके बताऊंगी, क्योंकि आप बच्चे को दूध पिलाते हैं तो उस पर भी कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि आपकी डाइट में भरपूर मात्रा में न्यूट्रिशन होना चाहिए जिससे कि बच्चे को भी दूध के जरिए वो मिल सके, क्योंकि इस टाइम बच्चे का विकास अच्छे तरीके से होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसलिए ऐसे टिप्स आपके साथ शेयर करूँगी जो आपको दिक्कत पैदा नहीं करेंगे और ना ही आपके बच्चे को कोई भी परेशानी देंगे। तो वीडियो टोटल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। आप सबसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखें, ध्यान से देखें, और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए चैनल को और पास में नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पर क्लिक जरूर कीजिए। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहली बात तो फ्रेंड्स मैं आपको ये बता दूं कि डिलीवरी के तुरंत बाद आपको वजन को लेके परेशान बिल्कुल नहीं होना है, क्योंकि जिस वजन को बढ़ने में नौ महीने लगे हैं उसको कम होने में भी थोड़ा समय लगेगा। पहले तो आप बिल्कुल तसल्ली कर लें, कोई भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। वजन बढ़ा है तो कम भी हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो अपने मन में पहले शांति रखें और अपने बच्चे की केयर पर ध्यान दें और अपनी केयर पर भी ध्यान दें, क्योंकि डिलीवरी के बाद क्या होता है कि शरीर बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है, बहुत ज़्यादा वीकनेस आ जाती है बॉडी में। तो आपको पहले अच्छी रिकवरी की ज़रूरत है, पहले आप अच्छे तरीके से फिट हो जाएं मेंटली और फिजिकली दोनों। तो आपको जब लगने लगे कि अब आप बिल्कुल फिट हैं, आपकी रिकवरी अच्छे तरीके से हो गई है, आपकी डिलीवरी को दो महीने तक हो चुके हैं, उसके बाद फिर आपको सोचना है कि अब आपको धीरे धीरे अपने वजन को कैसे मेंटेन करना है। तो फ्रेंड्स सबसे पहली चीज़ तो जैसे ही आपकी डिलीवरी हो जाती है उन्हीं दिनों में आपको ध्यान देना है कि आपका वजन थोड़ा कम होना शुरू हो जाए, चाहे आपकी डिलीवरी सिजेरियन हुई हो या नॉर्मल डिलीवरी हुई हो। आपको डिलीवरी के चालीस टू पैंतालीस डेज तक किसी भी ऐसी चीज़ का सेवन नहीं करना है जो आपके लिए नुकसानदायक हो। जैसे कि आपको कोई भी ठंडी चीज़ का सेवन नहीं करना है, ठंडा पानी आपको नहीं पीना है, और जैसे कि ठंडे फ्रूट्स होते हैं, खट्टे फ्रूट्स होते हैं, उनका सेवन आपको पैंतालीस दिन तक बिल्कुल नहीं करना है। आपको पैंतालीस दिन तक जो मैं बता रही हूँ वही खाना है। क्या खाना है आपको? दूध दलिया खाना है, दाल खानी है। दाल आप मूंग की दाल खाइए, ग्रीन वाली, छिलका वाली। बाकी आप रोटी ले सकते हैं, पतली पतली रोटियां जितनी भी आपको भूख लगे आप उतनी ले सकते हैं। और जैसे कि आपके घर में अगर घी वगैरह के लड्डू वगैरह बना के दिए जाते हैं ड्राई फ्रूट्स के, तो आप वो भी ले सकते हैं। उनको आपको मोस्टली दिन में ही लेना चाहिए, रात को नहीं लेना चाहिए। दिन में ऐसी कुछ डाइट आप ले रहे हैं घी वाली, तो उसके बाद आपको वॉक जरूर कर लेना चाहिए। अपने ही कमरे में इधर उधर आप टहल लीजिए, तो क्योंकि ऐसा खाना क्या होता है कि हैवी होता है, इसको खाने के बाद वॉकिंग कर लेते हैं तो ये चीज़ें ईजिली ही डाइजेस्ट हो जाती हैं, क्योंकि ये हैवी चीज़ें होती है, घी से बने हुए लड्डू और ड्राई फ्रूट्स के लड्डू। तो आपको ऐसी चीज़ें खाने पर एक बार वॉक जरूर करना चाहिए। इसके बाद आप अपनी डाइट में जीरे का पानी लें, अजवाइन का पानी लें। आप सुबह से मेथी दाना का जो पानी होता है उसको भी ले सकते हैं। रात में मेथी दाना भिगो कर डाल दिया, सुबह से उसको हल्का सा बॉयल करके वो पानी पी लिया। इससे आपके स्तन में दूध की मात्रा बढ़ती है और आपका पेट भी तेज़ी से कम होना शुरू हो जाता है। और जीरे के पानी से भी सेम कि आपका पेट कम होता है और स्तनों में दूध की मात्रा भी बढ़ती है। तो आप इन चीज़ों का भी अपनी डाइट में ध्यान जरूर रखें। तो सबसे पहला तो हो गया आपके खान पान पर। अब आता है आपकी थोड़ी एक्टिविटी पर। जैसे कि फ्रेंड्स, अगर आपकी नॉर्मल डिलीवरी हुई है, नीचे टाँके वगैरह नहीं आए हुए हैं, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। आप एक दिन बाद, दो दिन बाद अपने ही कमरे में थोड़ी थोड़ी वॉकिंग स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके नीचे प्राइवेट पार्ट में स्टिचेस आए हुए हैं तो फिर आप तीन से चार दिन, पाँच दिन बाद हल्की हल्की वॉकिंग कर सकते हैं, आपसे जितना चलते बने। इसके बाद अगर आपकी सिजेरियन डिलीवरी हुई है तो, तो आप एक हफ्ते बाद अपने ही कमरे में धीरे धीरे से वॉकिंग करना स्टार्ट कर सकते हैं। स्पेशली जब भी आप कुछ खा पी रहे हैं तो उसके बाद एक छोटी सी वॉकिंग आप जरूर लें। इसके बाद आप मैटरनिटी बेल्ट का भी यूज़ कर सकती हैं। मैटरनिटी बेल्ट जैसे कि एक नॉर्मल डिलीवरी हुई है तो दो दिन तीन दिन बाद ही आप मैटरनिटी बेल्ट का यूज़ कर सकते हैं। सिजेरियन डिलीवरी हुई है तो जब तक टाँके आपके सही नहीं हो जाते, टाँके कट नहीं जाते, तब तक आपको बेल्ट का यूज़ नहीं करना चाहिए। तो जैसे ही आपके टाँके कट जाते हैं फिर आप बेल्ट का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन सिजेरियन डिलीवरी के बाद बेल्ट का यूज़ करने से पहले आपको एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लेनी चाहिए, क्योंकि बहुत से मैंने केसेस में देखा हुआ है कि डॉक्टर मना करते हैं बेल्ट लगाने को। मैं अपनी बात करूँ तो जैसे मेरी भी सिजेरियन डिलीवरी हुई है तो मुझे पहली डिलीवरी में तो तुरंत ही बेल्ट दे दिया था, हॉस्पिटल में ही लगाने को दे दिया था। लेकिन सेकंड डिलीवरी जैसे कि मेरी किसी और जगह हुई तो वहाँ पर मुझे डॉक्टर ने बेल्ट के बारे में बताया ही नहीं। लेकिन मैंने जैसे ही मेरे टाँके कट गए, मेरे टाँके सही हो गए, तो मैंने पंद्रह बीस दिन के बाद बेल्ट यूज़ करना शुरू कर दिया था। तो मैटरनिटी जो बेल्ट होते हैं वो पेट कम करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करते हैं आपकी, क्योंकि कहते हैं ना कि डिलीवरी के बाद पेट में हवा भर जाती है, पेट बड़ा हो जाता है, तो ऐसी दिक्कतें नहीं होती हैं। बेल्ट के यूज़ से आपका पेट वापस उसी शेप में आना शुरू हो जाता है। गर्भाशय में जो सूजन वगैरह होती है वो भी सही होने लगती है। तो आप इन चीज़ों का ध्यान रख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, इन सारी चीज़ों का अगर आपने ध्यान रख लिया तो बिना डाइट करे, बिना किसी हार्ड एक्सरसाइज करे आप अपने वजन को चुटकियों में कम कर सकते हैं। बस कोई भी जंक फूड ना लें, फैटी फूड ना लें, मैदा ना लें, ज़्यादा ऑयली फूड ना लें, इन चीज़ों का ध्यान रखें, क्योंकि अगर आप जैसा खाते हैं तो वैसे ही आपके शरीर पर इफेक्ट पड़ता है। साथ में अगर आप बच्चे को दूध पिलाते हैं तो उस पर भी इफेक्ट पड़ेगा। इसलिए हेल्दी खाना खाएं, हेल्दी चीज़ें खाएं, ऐसी चीज़ें बिल्कुल ना खाएं जो आपको नुकसान दें और बच्चे को नुकसान दें। मिलती हूँ आप सबसे अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें। Bye bye, thank you.